Hello students, hope you all are fine. प्यारे बच्चों, इससे पहले हमने की थी छोटे ओ और बड़े आओ की मात्रा। इस वीडियो में मैं आपको करवाने जा रही हूँ री की मात्रा। तो आइए करते हैं री की मात्रा। सबसे पहले आपको इसकी पहचान करनी ज़रूरी है। ये अंग्रेज़ी भाषा के अक्षर सी जैसी लगती है। कैसी लगती है ये? अंग्रेज़ी भाषा के अक्षर सी जैसी। ये देखिए, और इसकी साउंड कैसी है? री। इसके नाम से ही पता चलता है इसकी साउंड क्या है, री। तो आइए ये देखते हैं इसके बारे में कुछ पॉइंट्स हैं इस मात्रा के जो आपको ध्यान में रखने हैं हमेशा। ये हमेशा व्यंजन के पैर में लगती है। ये देखिए जैसे क के नीचे है। तो री की मात्रा का प्रयोग र के साथ नहीं किया जाता। र के साथ री की मात्रा का प्रयोग कभी नहीं होता। ये अंग्रेज़ी भाषा के अक्षर सी जैसी लगती है। वो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि इसकी पहचान कैसे करनी है आपने। ये देखिए, ये अंग्रेज़ी भाषा के अक्षर सी जैसी है। तो आइए देखते हैं। क प्लस री तो क्या बन गया? क्री। ग प्लस री क्या बन गया? ग्री। सबसे पहले इसमें है चित्र देखकर नाम लिखो। ये देखिए, ये कौन सी पिक्चर है? इसको हम क्या बोलते हैं? हिरन भी बोलते हैं। यहाँ पर हम इसको बोल रहे हैं मृग। मृग। तो जब आप इसको बोलोगे मृग तो आपको खुद पता चल जाएगा कि जो री की आवाज़ है, साउंड है, वो कहाँ पे आ रही है। मरी, मरी। तो जो री की आवाज़ है वो म के बाद है, तो म के पैर में लगेगी। म री ग मृग। उसके बाद है नृप। नृप, न री प नृप। फिर है गृह, ग ग री ह गृह। नंबर फोर है वृक्ष। वृक्ष किसको बोलते हैं हम? पेड़, पेड़ भी बोलते हैं वृक्ष को। तो यहाँ पे री की मात्रा में हम इसको वृक्ष बोलेंगे। व्री, व के बाद री फिर क्ष, ये बन गया वृक्ष। फिर है कृषक। कृषक कौन है? किसान। ये देखो, ये हल लेके खेतों में जा रहा है। क्री, क पैर में री, श क कृषक। फिर से देखिए ये क्या है? मृग, हिरन, जिसको हम बोलते हैं नृप, किसको बोलते हैं? राजा को। फिर है गृह, घर को, वृक्ष, पेड़, और फिर कृषक, किसान। आइए इसका नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। जोड़कर लिखो। न प्लस री प्लस प नृप, स प्लस री प्लस ज प्लस न सृजन, क प्लस री क्री प को आण कृपाण, ग, री, ह, गृह, अ, म, री, त, अमृत। अब देखिए बेटा, इसमें जो री की आवाज़ है वो म के बाद है। जब आप बोलोगे, इसको प्रोनाउंस करोगे तो आपको खुद पता चल जाएगा कि ये मात्रा कहाँ पे आएगी। अमृत। अब है री की मात्रा के शब्द। मृग, नृप, वृक्ष, गृह, कृपा। मृग, नृप, वृक्ष, गृह, कृपा। तो ये थी री की मात्रा। इसका चित्र देखकर नाम लिखो, जोड़कर लिखो और मात्रा के शब्द ये आपने अपनी नोटबुक्स पे अच्छी हैंडराइटिंग में लिखना है। तो आइए अब हम करते हैं इसकी बुक रीडिंग और book exercise. Page number forty three open कीजिए। एक था कृषक, री की मात्रा वाले शब्द। न रीप नृप, म रीग मृग, व रीक्ष वृक्ष। नृप क री श को छोटी कृषि, घ रीत घृत, स री जन सृजन, म री ग मृग, अ म री त अमृत, ग री ह गृह, प पैर में री थ क पृथक, क पैर में री प को आ कृपा, क पैर में री श क कृषक। पढ़ो और सुनाओ। एक एक थ को आ था, क री श क कृषक। वह वह, व पैर में री क्ष वृक्ष लगाकर, ध र त को बड़ी ई धरती, ह र को बड़ी ई हरी, भ र को बड़ी ई भरी करता था। वह ग री ह गृह, स ज को आ सजा, स ज को आ सजा कर रखता था। उस क को आ उसका, म पैर में री ग मृग, इधर इधर, उधर उधर, क को बड़ा उ, द त को आ कूदता, र ह त को आ रहता, थ को आ था। एक दिन एक री श को छोटी ई ऋषि, अ को आ य को आ आया, उ स क को ई बड़ी ई उसकी, अ म पैर में री त अमृत, व को आ ण को बड़ी ई वाणी सुनी, न र प नृप भी घ रीत घृत, क को आ का, द को बड़ी ई प क दीपक, ल को आ लाया। ऋषि की क री श क कृषक पर क री प को आ कृपा हुई।
एक था कृषक, कौन था? एक किसान था। वह वृक्ष लगाकर धरती हरी भरी करता था। क्या लगाकर? पेड़ लगाकर धरती हरी भरी करता था। वह गृह सजा सजा कर रखता था। वो घर को कैसे रखता था? सजा कर। उसका मृग इधर उधर कूदता रहता था। उसका जो मृग था वो हमेशा इधर उधर कूदता रहता था। एक दिन एक ऋषि आया, उसकी अमृत वाणी सुनी। तो ऋषि की क्या सुनी? वाणी सुनी, उसके अच्छे विचार सुने, अमृत वाणी सुनी। नृप भी घृत का दीपक लाया। ऋषि की कृषक पर कृपा हुई। तो ऋषि की क्या हो गई? कृषक पर, किसान पर क्या हुई? कृपा हो गई। तो नेक्स्ट देखिए पेज नंबर फोर्टी फोर। सही शब्द पर राइट का आपने निशान लगाना है। इसमें से देखिए सही स्पेलिंग कौन से हैं? अ, म, री, त, अमृत, अ, म, त, री और अ, र, म, त, अरमत। ये नहीं है सही, ये भी रॉन्ग है। इसमें सबसे पहले जो स्पेलिंग है अ, म, रीत, अमृत, ये सही है। इसको टिक का निशान लगाएं। आगे है स, ज, न, पैर में री। उसके बाद है स, ज, री, न, फिर है स, री, ज, न। जो सही वर्ड है वो है सृजन, तो इसको हमने टिक करना है सृजन को। नेक्स्ट है क, श, री, क, फिर है क, री, श, क, क, श, क, री। तो सही वर्ड जो है वो है कृषक, तो कृषक को आपने टिक लगाना है। उसके बाद है दिए गए चित्रों को उनके नाम से मिलाओ, आपने सही नाम लिख देना सामने। ये किसका चित्र है? पेड़ का, इसको क्या बोलते हैं? वृक्ष। व री क्ष वृक्ष। उसके बाद है ये मृग, म री ग मृग। ये क्या है? घर, ग री ह गृह। फिर है कृषक, क री श क कृषक। उसके बाद है जोड़कर अक्षरों को मिलाकर लिखो। घ रीत क्या बन गया? घृत। फिर क री श छोटी ई कृषि, क री प को आ ण, ये बन गया कृपान। तो प्यारे बच्चों, इसकी आपने रीडिंग करनी है और बुक वाला जो बुक एक्सरसाइज है वो बुक में आपने नोट करनी है। Thank you, have a good day.